साधना के मार्ग पर, अंतर यात्रा पर बाधाएँ भी भीतर हैं, उलझाव भीतर हैं और कुंजी भी भीतर है, सुलझाव भी हमारे ही भीतर हैं। यदि बाहर की समस्याएँ होती तो बाहर के उपायों से उनका निराकरण हो जाता। कारण बाहर होते तो निराकरण का उपाय भी बाहर होता। शरीर में कोई बीमारी आती है, कोई कीटाणु बाहर से प्रवेश कर जाता है तो बाहर से ही हम औषधि लेते हैं और कीटाणु को नष्ट कर देते हैं, ठीक हो जाते हैं। लेकिन जहाँ तक आंतरिक जगत का सवाल है, समस्याएँ हमारी भीतरी हैं और इसलिए उनका जो भी उपाय होगा वह भी भीतरी होगा, स्वयं ही करना होगा। दूसरे से ज़्यादा से ज़्यादा समझ मिल सकती है, चलना हमें ही होगा। और भीतर के मार्ग पर जब हम चलने की बात करते हैं तो एक और अत्यंत महत्वपूर्ण मुद्दा जो बाहर के मार्गों से भिन्न है। बाहर मार्ग होता है, दूर मंजिल होती है, भीतर ऐसा नहीं है। भीतर हम स्वयं ही स्वयं की मंजिल हैं। और मार्ग कहने मात्र को मार्ग है, वास्तव में भीतर कोई यात्रा नहीं होती, बल्कि ठहराव होता है। इस थोड़े से फर्क को समझना। अब मजबूरी है, कुछ कहना होगा तो हम कहते हैं अंतर यात्रा, हम कहते हैं भीतर का साधना पथ, पर इससे बाहर के रास्ते की बात मत समझना। ये वैसी यात्रा नहीं है, ये ठहराव की बात है, रुक जाना है, स्वयं में रम जाना है। यदि हमारे मन में एक भ्रांति बनी रहे कि दूर कहीं जाना है, और वैसा ख्याल लेके हम अध्यात्म के मार्ग पर अग्रसर हो जाएँ, तो फिर भटकन स्वाभाविक है। वास्तव में स्वयं से दूर नहीं जाना है, स्वयं में हम ऑलरेडी हैं, सिर्फ वहाँ होने के प्रति हमें सजग हो जाना है। तो उस सजगता में जो जो चीजें भीतर बाधाएँ डाल रही हैं, उनसे छुटकारा पाना है।
समझो हमारे भीतर लोभ है तो लोभ के विपरीत दान। हमारे भीतर मोह है, राग, अटैचमेंट, तो उसके विपरीत वैराग्य। हमारे भीतर कठोरता है, क्रूरता है, हिंसात्मक भावना है, तो उसके विपरीत प्रेम, दया, करुणा। इस बात को खूब गौर से समझना, वो भी हमारे भीतर मौजूद हैं। ऐसा नहीं कि करुणा को हमें बाहर से कहीं से लेके आना है। हाँ, समाज ने, दुनिया ने जिस प्रकार की व्यवस्था की है, उसमें हमारे भीतर की हिंसात्मक प्रवृत्ति को तो उकसा दिया, भड़का दिया। जो सद्भावना थी उसको विकसित होने का अवसर नहीं मिला। घृणा, नफरत, प्रतियोगिता, द्वेष, ईर्ष्या, जलन, इन सबको भड़काने का पूरा पूरा उपाय सब तरफ से किया जा रहा है। लेकिन हमारे भीतर जो पॉजिटिव वैल्यूज हैं, सकारात्मक मूल्य हैं, उनके बीजों में खाद पानी नहीं डाला जा रहा, इसलिए वे अविकसित रह गए हैं। तो जो समस्याएँ पैदा हुई हैं वो हमारी परवरिश से आई हैं। चारों तरफ का माहौल, वातावरण वैसा विषाक्त है, हम भी उसमें रच पच गए, हम भी वैसे ही हो गए। हमारे भीतर जो नकारात्मक चीजें थी वे बहुत प्रबल हो गई और संसार में उन्हीं को सफलता मिलेगी जो उन चीज़ों में बहुत कुशल हो गए हैं। जो जितना महत्वाकांक्षी, एम्बिशियस, हिंसात्मक होगा, चालाक बुद्धि होगा, दूसरों को धोखा देने में सफल हो सकेगा, वो उतना ही आगे निकल जाएगा। संसार में सफलता का सूत्र यही है। लेकिन ऐसा व्यक्ति स्वयं के भीतर नहीं रम पाएगा, क्योंकि वो लगातार षड्यंत्र में जी रहा है, वो लगातार द्वेष और ईर्ष्या में जी रहा है। कंटिन्यूअस किसी के साथ प्रतियोगिता, तुलना, स्पर्धा चल रही है, वो पूरी तरह बहिर्मुखी है। तो जो जो चीज़ें आध्यात्मिक रास्ते पर हमें आत्मरमण की ओर ले जाती हैं, वे हैं सद्भावनाएं। और जो जो चीज़ें संसार में सफलता दिलाती हैं, अर्थात हमें बहिर्मुखता की ओर प्रेरित करती हैं, वे हैं सारी दुर्भावनाएं। तो वही भीतर के ताले हैं और चूँकि हम उनमें पारंगत हो गए हैं, बहुत निपुण हो गए हैं, इसलिए हमें जानबूझकर होशपूर्वक उनको छोड़ना होगा। जब हमने तय किया है कि हमें अंतस्मुखी होना है, स्वयं को जानना है, तो खूब अच्छे से जान लें। बाहर जो चीज सफलता का सूत्र थी वही भीतर विफलता का कारण है, क्योंकि भीतर कोई दूसरा नहीं है। आप किसके संग चालाकी करोगे, किसके पीछे तुलना और प्रतियोगिता की भावना से भरोगे? वहाँ कोई दूसरा है ही नहीं। वहाँ तो नितांत आपका होना है, आपका स्वभाव, वहाँ कोई दूसरा है ही नहीं। तो ना तो ईर्ष्या हो सकती, ना तुलना हो सकती, ना इंफीरियरिटी सुपीरियरिटी हो सकती, ना किसी के आगे निकलने की बात हो सकती, ना कुछ उपलब्ध करना है और ना कुछ इन्वेंट करना है। बाहर की दुनिया में जो सफलताएँ हैं, या तो हम कोई नई चीज़ उपलब्ध करते हैं जो हमारे पास नहीं थी। समझो किसी आदमी ने बहुत धन कमा लिया, किसी ने ऊँचा पद हासिल कर लिया, किसी ने उच्च डिग्रियाँ हासिल कर ली। ये जन्मजात वो लेके नहीं आया था, अपनी मेहनत से उसने ये कामयाबी पाई। किसी ने नोबेल प्राइज प्राप्त कर लिया, कोई महान साहित्यकार बन गया, कोई किसी अन्य क्षेत्र में आगे निकल गया, सेलिब्रिटी हो गया। ये पैदाइशी गुण नहीं थे, ये उसने विकसित किए, बहुत संघर्ष किया तब जाके हुआ। इसको हम कहेंगे उपलब्धि, अचीवमेंट। सफलता का दूसरा मापदंड है, किसी व्यक्ति ने कोई नई खोज की, चाहे विज्ञान के क्षेत्र में, चाहे किसी अन्य क्षेत्र में, कुछ इन्वेंशन किया जो किसी को नहीं पता था, ऐसी चीज उसने पता लगा ली, एक नई चीज उसने बना के बता दी। अब वो चाहे मूर्तिकार हो, चाहे चित्रकार हो, चाहे वैज्ञानिक आविष्कार हो, कुछ नया जो पहले नहीं था दुनिया में, वो उसने सृजन करके बता दिया। ऐसे सृजनशील लोगों को हम सफल लोग कहते हैं। निश्चित रूप से उनमें एक अद्भुत प्रतिभा है। अब इसके कंट्रास्ट में समझना, जो हमारा भीतर की दुनिया है उसमें ना तो कुछ इन्वेंशन हो सकता और ना ही कोई अचीवमेंट हो सकता। वहाँ जो है वो ऑलरेडी सदा सदा से है और सदा सदा रहेगा।
ज़्यादा से ज़्यादा हम इतना ही कह सकते हैं कि वो डिस्कवर कर लिया। पहले ढका था, कवर्ड था, हम उसके प्रति सचेत हुए, अंतस्मुखी हुए, तो वो उजागर हो गया। जैसे किसी मूर्ति पे एक चादर ढांकी थी, फिर उसका अनावरण कर दिया। तो अनावरण करने वाले ने मूर्ति का निर्माण नहीं किया है, मूर्ति पहले से थी। विज्ञान में हम दो शब्दों का प्रयोग करते हैं खोज के लिए। हिंदी में एक ही शब्द है खोज, लेकिन अंग्रेजी में दो हो जाते हैं, एक इन्वेंशन, एक डिस्कवरी। जिस व्यक्ति ने टेलीविजन बनाया कि मोबाइल बनाया, ये एक इन्वेंशन था। जिस व्यक्ति ने कार बनाई, एक नई चीज थी, उसके पहले कार जैसी कोई चीज नहीं थी। आर्किमिडीज ने स्पेसिफिक ग्रेविटी का सिद्धांत खोजा या न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण का नियम खोजा। ये खोज इन्वेंशन नहीं है, ये प्रकृति के सिद्धांत सदा सदा से थे, हमको पता नहीं थे, उनका कोई नामकरण नहीं था। इन लोगों ने डिस्कवर किया। न्यूटन के बाप दादे भी जब पैदा नहीं हुए थे तब भी गुरुत्वाकर्षण था। न्यूटन ने बनाया थोड़ी। हाँ, हिसाब किताब, उसका गुणाभाग, उसका फार्मूला, ये बात समझ में आ गई। तो इसको हम इन्वेंशन नहीं कह सकते, ये डिस्कवरी है। तो भीतर के जगत में हम जो पाते हैं, ना तो वो इन्वेंशन है, ना वो अचीवमेंट है। हाँ, एक प्रकार की डिस्कवरी कह सकते हैं। और वो चीज कवर किससे थी, ढकी किससे थी, आवरण क्या थे? मुझे याद आता है कबीर साहब के वचन, घूंघट के पट खोल, जब ओशो ने समझाया, उन्होंने बहुत सुंदर व्याख्या की कि कौन से घूंघट पड़े हैं तुम्हारे ऊपर, कौन से पट खोलना है। तीन घूंघट हैं। एक घूंघट है शारीरिक क्रियाओं में व्यस्तता, दूसरा घूंघट है मानसिक क्रियाकलापों में, विचारों में, कल्पनाओं, स्मृतियों में व्यस्तता, और तीसरा है भावनात्मक, इमोशनल, सेंटिमेंटल व्यस्तता। अक्सर हम इन तीन चीजों में ऑक्यूपाइड रहते हैं। या तो हम भौतिक रूप से कुछ कर रहे हैं, क्रियाकलाप सात आठ घंटे इसमें जाते हैं। अगर हम ऊपर ऊपर से फुर्सत में बैठे हुए हैं तो हमारी खोपड़ी में विचार चल रहे हैं, आगे की योजना बन रही है, कुछ पुरानी स्मृतियां तैर रही हैं, मानसिक रूप से हम ऑक्यूपाइड हैं। और कभी-कभी ऐसा होता है इमोशनली ऑक्यूपाइड हैं, भावनात्मक रूप से।
और जहाँ ये तीनों व्यस्तताएँ नहीं रह जाती, वहाँ हम बेहोश हो जाते हैं और गहरी नींद में खो जाते हैं। और जैसे ही होश आया, हमारी क्रियाएँ शुरू। भौतिक क्रियाएँ, मानसिक क्रियाएँ अथवा भावनात्मक क्रियाएँ, फ़िज़िकल, मेंटल, इमोशनल। कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ चलता ही रहता है। तो ओशो ने समझाया, कबीर साहब का वचन घूंघट के पट खोल तो ही पिया मिलेंगे। वह प्रीतम परमात्मा तुम्हारे भीतर मौजूद है, वह तुम ही हो, लेकिन उसके ऊपर तीन आवरण पड़े हैं, शारीरिक, मानसिक और भावनात्मक क्रियाकलाप के। काश हम थोड़ी देर के लिए कुछ ना करें तो अद्भुत घटना घट जाए। वो घूंघट उठ गए। तो मैडम ब्लावटस्की जिन जिन चीज़ों को बता रही हैं कि ताले हैं, वो समझना इन तीन चीज़ों के अंतर्गत ही वो सब आते हैं। यही है वो घूंघट के नाम उनके अलग अलग एम्फेसाइज कर लो, लेकिन है वो सब इसी से संबंधित। और जहाँ ये तीन घूंघट उठ गए, कुछ क्षण के लिए अगर हम कुछ भी नहीं कर रहे हैं तो अचानक हम पाएँगे, अरे वाह, अपना स्वभाव उजागर हो गया, जो छिपा था वह प्रकट हो गया। बाहर के जगत में जब हम कुछ करते हैं, चाहे कुछ इन्वेंट करें या कुछ अचीव करें, सफलता की चीजें, तब उसमें हमारा अहंकार मजबूत होता है, स्वाभाविक है, क्योंकि ऐसा और कोई नहीं कर सका, आपने कर दिखाया। हजारों लोग एवरेस्ट पर चढ़ने में मर गए, हिलेरी और तेनसिंह आखिर पहुँच गए जिंदा। तो निश्चित रूप से कुछ महान कार्य किया जो अन्य लोग नहीं कर सकते थे। कोई चाँद पे पहुँच गया, अभी कोई मंगल ग्रह पे जाने की तैयारी चलती है। बहुत कठिन है, बहुत कठिन है, लेकिन उसके लिए भी लोग कोशिश करते रहते हैं, कोई ना कोई सफल हो जाएगा। तो निश्चित रूप से इसमें हमारा अहंकार खूब सघन होता है कि मैंने ये किया, मैंने वो किया। किसी आदमी ने बहुत सुंदर पेंटिंग बना दी, कि मूर्ति बना दी, कि गीत रच दिए, कि अद्भुत संगीत पैदा कर दिया, या किसी अन्य कला के क्षेत्र में कुछ अद्भुत काम कर दिखाया, निश्चित रूप से बहुत अहंकार घना होगा। कुछ अनूठा काम किया है जो कोई नहीं कर सकता था। और अक्सर ये लोग वो होते हैं जिन्होंने पूरी जिंदगी एक काम में डिवोट की है।
इसलिए सामान्य औसत आदमी तो ज़िंदगी में कुछ कर ही नहीं पाता। तो फुल डिवोशन चाहिए, एक ही चीज़ में जुटे रहो, लगे रहो लगे रहो। तब जाके आप कोई असाधारण चीज़ निर्मित कर सकते हो। तो यदा कदा कोई विरला व्यक्ति ही कर पाता है, इसके साथ ईगो, अभिमान आता है। अध्यात्म के क्षेत्र में अभिमान क्यों नहीं आता? क्योंकि जो व्यक्ति भीतर स्वयं को जानता है, उसको यह भी पता चल गया, इसमें नया कुछ भी नहीं है, इसमें मेरी कोई कलाकारी नहीं है। ऐसा सदा सदा से था, हूँ, रहूँगा, और ये मेरे अकेले की बात नहीं है, प्रत्येक के बारे में यही बात सच है। कोई जाने, ना जाने, आज जाने, कल जाने, अगले जन्म में जाने, इससे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। सच्चाई तो वही की वही है। इसलिए ये कभी अहंकार का मुद्दा नहीं बनता। घूंघट के पट खोल दिए तो उसमें कौन सी महानता हो गई? और सबके भीतर वही परमात्मा विराजमान है। कहीं घूंघट में, कहीं बिना घूंघट के, इससे फ़र्क क्या पड़ता है? इसलिए निरअहंकारिता अध्यात्म के संग जुड़ी हुई है और उसकी वजह यह है, बाहर के जगत की चीज़ों में हमेशा अहंकार जुड़ जाता है, वो बिल्कुल स्वाभाविक है। भीतर की चीज़ में अहंकार नहीं हो सकता। जो व्यक्ति जानता है कि मैं परमात्मा हूँ, अहम ब्रह्मास्मि, वह यह भी जानता है कि तत्वमसि, तू भी वही है। कोई ऊपर नीचे थोड़ी हो गए, कोई आगे पीछे भी नहीं हो गए। मौज मौज की बात है, किसी ने घूंघट उठा के देख लिया, किसी का भी मौज नहीं आई, नहीं देख रहा, इससे फ़र्क क्या पड़ता है? है तो परमात्मा ही। कभी जब आगे मौज होगी तो ठीक।